बारत लगातार रशिया से अपने क्रूड ओल इंपोर्ट को बढ़ा रहा है इवन रशिया पर एकनॉमिक शेंशन लगने के बाद से भारत नहीं रशिया से सबसे ज़्यादा क्रूड ओल को इंपोर्ट की है अब हम सब जानते हैं भारत इस समय दुनिया की फास्टेज बारत को अपने इंडिस्ट्रिल एरिया के लिए चाहिए होता है लेकिन सिर्फ यहीं नहीं भारत के पास भले ही क्रूड ओल के रिजब बहुत ज्यादा वेलिवल ना हो लेकिन भारत में स्थित ऑइल रिफाइनरी में क्रूड ओल को रिफाइंड प्रोडक्ट में बदल कर पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट किया जाता है जिसमें इस समय भारत के लिए यूरोप बहुत बड़ा मार्केट बन गया है लेकिन यूरोप के फॉरेंड पॉलिसी चीफ जोसफ वॉर्ल ने इस पर नाराजगी जताई है उनका मानना है कि भारत रशिया के क्रूड ओल को रिफाइंड ओयल प्रोड़क्ट जैसे पेट्रोल और डीजल को यूरोप में एक्सपोर्ट कर रहा है जिसके बाद जोसफ वॉर्ल ने भारत के खिलाफ एक्शन लेने की बात कही इस पर हमारे फॉरेंड मिनिस्टर एस जैस शंकर निक्या प्रतिक्रिया दी और इस अब इसके पीछे का रिजन बहुत ही सिंपल है रशिया पर स्रेंग्शन लगने के बाद से रशिया ने बहुत ही सस्ती कीमत पर भारत को अपना क्रूड ओल बेचा है और सस्तर क्रूड ओल मिलने के वज़ए से भारत में मुझूद ओयल रिफाइनरी को भी बहुत अधिक कदब उठाब हुआ है साथी क्यूंकि अब युरोप रुशिया से आयल को इंपोर्ट नहीं कर रहा है प्रोड़क्ट बहरें से ईयरोप आता है वह यह पूरे युरोप के लिए चिंता का विशे है और इसके खिलाफ यूरोप को कदम उठाने चाहिए उनके अकॉर्डिंग भारत अगर रशिया से क्रूड ओल इंपोर्ट करता है इससे उन्हें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अगर भारत रशिया के ओल को रिफाइन करने का सेंटर बन रहा है और बने हुए समान क यूरोप में बेच रहा है तो ये गलत है ऐसे में भारत रशिया पर लगे हुए शैंक्शन को पूरी तरह से इग्नोर कर रहा है लेकिन आखिर किन कारणों के चलते भारत इतनी ज्यादा क्वांटिटी में रशिया से ओल पर चेस कर रहा है और कैसे यूरोप भारत के लिए चंपोर्ट करने के लिए बहूसन को सब्सें बहुत जादा था अब बात करेगर ब्हारत की तो इंडियन रिफाइनरी पहले रशिया से बहुत कम कॉंटिटी में परचेस किया करती थी क्योंकि जो transportation का cost था रशिया से oil import करने का वो बहुत ज़्यादा था क्योंकि रशिया भारत से बहुत ज़्यादा दूर है as compared to Gulf nation जिस वज़े से इंडिया गल्फ के देशों से ज़्यादा मातरा में oil import करता था लेकिन war के बाद सस्ती कीमत पर रशिया ने अपना crude oil इंडिया को offer किया जो भारत के लिए भी अच्छी डील थी अपने foreign reserve को बचाने के purpose से जिसके बाद रशिया के सबसे बड़े oil producer रोजनेफेट और इंडिया की सबसे बड़ी oil refiner Indian oil corporation के बीच एक term deal को sign किया गया इसके लावा यूरोप में बहुत सारे oil refiner को बंद किया जा चुका है जिसके पीछे का कारण environment pollution को बताया गया था ऐसे में यूरोप crude oil import नहीं कर सकता था और उन्हें crude oil से निकाले हुए refined product की जरुवत थी अब अगर भारत को देखा जाए तो सुरु से भारत के पास बहुत बड़े oil refineri मुझूद थे जिससे हुआ ये कि जब यूरोप ने रशिया के oil import पर बैन लगाया तो उन्हें अपनी जरुवत को पूरा करने के लिए किसी और देश से refined oil product को इंपोर्ट करना था जिसके बाद इंडियन oil refineri ने यूरोप में एक्सपोर्ट को जादा बढ़ा दिया लेकिन जौसफ वेरल का ये बयान कहीं ना कहीं ठीक नहीं है चूंकि बात सिंपल है अगर इंडिया refined oil product को यूरोप में एक्सपोर्ट कर रहा है और भले ही वो रशिया का crude oil है लेकिन कहीं न कहीं यूरोप की नीड है इस समय भारत से oil import करना तभी भारत के oil refineri यूरोप में oil export कर रहे हैं और जौसफ वोरेल के इस बयान के बाद भारत के foreign minister ने भी इस पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि European Union के sanction के rule के according अगर रशिया के crude oil को किसी और देश में refined किया जाता है तो उसे रशिया का product नहीं कहा जाएगा जिसके बाद उन्होंने council regulation 833-2014 को देखने के लिए कहा जिसमें यही बात mention है तो ऐसा नहीं है कि भारत ने किसी तरह से भी यूरोप के बनाए हुए rules को break किया है लेकिन क्या इस बयान के बाद यूरोप के देश भारत पर किसी तरह का action लेंगे या इंडिया से oil import करने को कम करेंगे अब इसका जवाब है नहीं जिससे यूरोप के लोग उनसे impress हो लेकिन अगर reality को देखा जाए तो अगर यूरोप इंडिया से oil import को बंद करता है तो ऐसे में उन्हें गल्फ के देशों से refined oil product को import करना होगा अब इससे होगा ये कि international market में demand और supply का balance बिगड़ेगा जिससे oil की कीमतों में तेजी से उच्छा लाएगा already यूरोप के देशों को रशिया पर बैन लगाने के बाद अपने refined oil product को need को fulfill करना मुश्किल हो रहा है और साथ ही महेंगा पढ़ रहा है ऐसे में अगर यूरोप इंडिया पर किसी तरह का action लेता है तो भारत पर उतना फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि वार से पहले भारत यूरोप को लगवक एक लाग चोवन हजार बैरल पर डे एक्सपोर्ट करता था जो वार के वाद दो लाग बैरल पर डे हो गया लेकिन इंडिया से इंपोर्ट कम या बंद करने से यूरोप की एकनौमी पर प्रेशर ओर बढ़ जाएगा इसके लावा यूरोपिन देशों के साथ इस समय भारत के स्ट्रेटेजिक रिलेशन्शिप इस्टैबलिजड है और भारत पर किसी तरह का का एक्शन ना सिर्फ इस रिलेशन्शिप को इफेक्ट करेगा साथ ही यूरोप जानता है कि रश्या और भारत आपस में स्ट्रॉंग अलाइन शेर करते हैं ऐसे में यूरोप के द्वारा किसी भी तरह का का एक्शन एक नए जियो पॉलिटिकल वार की शुडवात कर देगा और यूरोप ऐसा बिल्कुल नहीं चाहेगा सो इस बयान से फ्यूचर में किसी भी तरह से इंडिया और यूरोपियन नेशन के बीच जो स्ट्रेटेजिक रिलेशन्शिप एस्टैबलिजड है उस पर फरक नहीं पड़ेगा बाकि आपको क्या लगता है क्या इस तरह का का बयान भारत के अगेंज देना यूरोप के लिए कितनी मुश्किले खड़ी कर सकता है मुझे कमेट में बताओ वीडियो इंफोरमेटिव लगियो तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बैल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को अउन कर लो ताकि आपको इस चैनल की सारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में गुड़ बाई फॉर नाओ और एब गुड दे तो आल अफ यू